Hello friends, welcome to my channel Looks and Flavours. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिल्कुल नई वीडियो। तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, आज मैं आपको हमारी किचन में प्रयोग होने वाले एक बहुत ही महत्वपूर्ण मसाले के फ़ायदे बताने जा रही हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर ली है काली मिर्च। दोस्तों, काली मिर्च को मसालों का राजा कहा जाता है और आयुर्वेद में इसको औषधि बताया गया है। काली मिर्च को खाने से आप कई बीमारियों को घर बैठे ही ठीक कर सकते हैं। अगर आप दो से तीन काली मिर्च रोज़ाना सेवन करते हैं ना, तो ये आपके शरीर के लिए कई मायनों में फ़ायदेमंद साबित होती है। वैसे भी दोस्तों, अब सर्दी का मौसम आ गया है तो काली मिर्च का प्रयोग आपको ज़रूर करना चाहिए। कफ की समस्या से आराम देती है, जोड़ों घुटनों के दर्द को ठीक करती है काली मिर्च, आपके पाचन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, दांतों से जुड़ी समस्याओं को दूर करती है। तो कैसे प्रयोग करना है काली मिर्च का, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने कुछ काली मिर्च के दाने ले लिए हैं, लगभग चार से पाँच काली मिर्च के दाने लिए हैं। इसको हम हमाम दस्ते में थोड़ा सा कूट लेंगे, अच्छे से दरदरा इसको हम कूट लेंगे। दोस्तों, सर्दी में खास करके खांसी, जुकाम और कफ की समस्या तो हो ही जाती है, तो बार बार हम मार्केट की दवाई तो ले नहीं सकते। तो सबसे आसान तरीका है कि घर में आपके काली मिर्च पड़ी ही होती है, काली मिर्च के तीन से चार दाने लें, उसको अच्छे तरीके से हमाम दस्ते में पीस लें। पीसने के बाद में ये देखिए मैंने इसका पाउडर तैयार कर लिया है, दरदरा पाउडर तैयार कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा शहद मिला देंगे, थोड़ा सा शहद मिला लेना है, लगभग एक छोटा चम्मच मैंने इसमें शहद मिलाया है। आप दिन में दो बार इसका सेवन करते हैं ना दोस्तों, तो दो दिन के अंदर ही आपको सर्दी, खांसी, छाती में जमा कफ में आराम आ जाता है। तो बहुत ही अच्छा नुस्खा है दोस्तों, इसको आप ज़रूर प्रयोग करके देखें। काली मिर्च क्या करती है दोस्तों, छाती में जमा कफ को दूर करती है, साथ ही आपके गले से संबंधित समस्याओं को दूर करती है। इसके अलावा दोस्तों, खाने में भी आपको काली मिर्च का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। जैसे कभी सब्जी का छौंक लगाते हैं, सैलेड बनाते हैं या दही का रायता बनाते हैं, तो उसमें आप काली मिर्च को ज़रूर डालें, क्योंकि दोस्तों ये आपके पेट के लिए बहुत अच्छी होती है, आपके पेट को स्वस्थ रखती है, पाचन को बेहतर बनाती है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा हैवी खाना खा लेते हैं तो खाना डाइजेस्ट नहीं होता है, तो आप क्या करें, जब भी आप खाना बनाते हैं उसमें काली मिर्च ज़रूर डालें, इससे खाना आपको ईजिली डाइजेस्ट हो जाता है। गैस की एसिडिटी की समस्या को दूर करती है काली मिर्च। दोस्तों, अगर आपको एसिडिटी रहती है पेट में, तो थोड़ी सी काली मिर्च को कूट करके उसमें थोड़ा सा काला नमक मिला दे, लगभग एक चुटकी काला नमक मिला दे और नींबू का रस मिला दे। इसको लेंगे ना आप तो तुरंत आपको पेट की गैस से, एसिडिटी से छुटकारा मिल जाएगा। तो आपके पाचन को बेहतर बनाती है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपका मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, पेट की चर्बी बढ़ती ही जा रही है, तो क्या करें, काली मिर्च का सेवन करें। अपने खाने में काली मिर्च का इस्तेमाल करें। काली मिर्च का पानी बना करके पिएं, जिसे हम डिटॉक्स वाटर भी कहते हैं।
आप क्या करें दोस्तों, तीन से चार काली मिर्च ले लें और साथ में आप दो लौंग ले लें। इन दोनों को हम हमाम दस्ते में डाल करके हल्का सा कूट लेंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने दो लौंग लिए हैं, तीन से चार काली मिर्च ले ली हैं। इसको हम हमाम दस्ते में डाल करके इस तरह से कूट लेंगे ताकि हल्का जो दरदरा हो जाए ये। और यहाँ यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी लिया है। अब जो ये हमने पाउडर तैयार किया है, इसको हम पानी में डाल देंगे। दोस्तों, इस पानी को आप रात भर के लिए इसी तरह से छोड़ दें ताकि काली मिर्च और लौंग के जो भी गुण हैं वो इस पानी के अंदर आ जाएं। ये दोनों चीज़ें आप रात को भिगो करके रखते हैं ना, तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देती हैं और मोटापे को कम करने में मदद करती हैं। अगली सुबह क्या करें, इस पानी को अच्छे तरीके से बॉईल कर लें, एक काढ़ा जैसा तैयार कर लें। तो थोड़ा सा पानी मैंने और मिला दिया है क्योंकि जब हम पानी को बॉईल करेंगे तो ये हल्का सूखेगा भी, रिड्यूस भी होगा। तो पानी को अच्छे तरीके से आपको बॉईल कर लेना है। काली मिर्च का जो पानी होता है ना दोस्तों, एक बहुत ही बेहतरीन डिटॉक्स वाटर है। सबसे पहली चीज़ ये आपके डाइजेशन को बेहतर बनाएगी, आपकी एसिडिटी की समस्या को दूर करेगी। कई बार ऐसा होता है कि मोटापा पेट फूलने की वजह से भी बढ़ जाता है, हमारे पेट में वाटर रिटेंशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, इसकी वजह से मोटापा दिखने लगता है। तो आप इस तरह से काली मिर्च का डिटॉक्स वाटर बना करके पीते हैं ना, तो आपके पेट की समस्याएं दूर होती हैं, आपको कब्ज़ की समस्या है तो वो भी दूर होती है और साथ ही आपके जो पेट की चर्बी है वो भी कम होती है। तो पानी को अच्छे तरीके से बॉईल कर लें और इसको छान करके इसको आप गरम-गरम पिएं। चाहे तो इसमें आप आधा नींबू का रस मिला सकते हैं, पीने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसके फ़ायदे भी बढ़ जाते हैं। तो सुबह सुबह खाली पेट इस पानी को आप अच्छा गर्म करके पिएं। जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ कि डिटॉक्स वाटर को आप गरम-गरम पीते हैं तो आपका मोटापा तेज़ी से कम करता है। तो रोज़ाना सुबह आप काली मिर्च का पानी पिए। सर्दी के मौसम में तो आप डेली इसको ले सकते हैं, गर्मी के मौसम में आप एक दिन छोड़ करके इसको ले। तो कुछ ही दिनों में दोस्तों आपका जो एक्स्ट्रा फैट है वो पिघलने लगेगा, साथ ही साथ आपकी पेट से जुड़ी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो दूर होंगी। सर्दी के मौसम में जोड़ों में, घुटनों में, कमर में दर्द की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। कई लोगों को तो सर्दी का मौसम शुरू होते ही मांसपेशियों में ऐंठन शुरू हो जाती है, जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। तो काली मिर्च एक बहुत ही अच्छा और सस्ता तरीका है दोस्तों जोड़ों के दर्द से राहत पाने का। आप क्या करें दोस्तों, या तो आप कुछ काली मिर्च के दाने ले लें, लगभग तीन से चार काली मिर्च के दाने ले लें, उसको हमाम दस्ते में कूट लें, हल्का सा दरदरा उसको कूट लें। एक ग्लास हम यहाँ पर दूध ले लेंगे और दूध में हम काली मिर्च को डाल देंगे। इस दूध को अच्छा बॉईल कर लेंगे। आप कुछ दिन तक काली मिर्च को दूध में उबाल करके पी के देखें, आपको जोड़ों के दर्द में बहुत आराम मिलेगा।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर मैंने थोड़ी सी काली मिर्च ली है, लगभग तीन से चार मैंने काली मिर्च ली है और एक चुटकी के बराबर मैंने यहाँ पर लिया है अजवाइन। काली मिर्च के साथ साथ अजवाइन भी आपके जोड़ों के, घुटनों के दर्द में बहुत आराम देती है। और सर्दी के मौसम में आप इन दोनों चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इनकी जो तासीर होती है वो हल्की गर्म होती है। तो इन दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से पीस लेंगे, बहुत ही महीन सा पाउडर बना लेंगे ताकि आप इसको दूध में डाल करके आराम से पी सकें। तो यहाँ पर मैंने अच्छा इसका पाउडर बना लिया है। चाहे तो आप हफ्ते भर का पाउडर बना करके स्टोर भी करके रख सकते हैं। दूध को अच्छा गर्म कर लें, अच्छा बॉयल गर्म दूध ले लें और इसमें आप एक चौथाई चम्मच ये पाउडर मिला करके पिएं। चाहे तो दूध को मीठा करने के लिए आप मिश्री का प्रयोग कर सकते हैं या फिर गुड़ भी मिला सकते हैं। इस तरह से आप जब भी दूध पिएं, एक चौथाई चम्मच इस पाउडर को मिला करके पिएं। दोस्तों इससे क्या होता है, जोड़ों की वायु खत्म होती है। खास करके सर्दियों में जोड़ों में वायु की परेशानी काफ़ी बढ़ जाती है, इस वजह से जोड़ों में, घुटनों में दर्द होने लगता है। तो ये जो रेमेडी है आपके जोड़ों की वायु को ख़त्म करती है, जोड़ों की ग्रीस को बढ़ाती है, मांसपेशियों की ऐंठन को दूर करती है। तो इस तरह से दोस्तों काली मिर्च के अनगिनत फ़ायदे हैं और सर्दी के मौसम में आप इसका भरपूर प्रयोग कर सकते हैं।
उम्मीद करती हूँ आपको आज की जानकारी, आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक आपने मेरे चैनल Looks and Flavours को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें।